चलिए आज बनाते हैं तीखी चटपटी टेस्टी भुना चना और धनिया पत्ता की चटनी। आप एक बार इस तरीके से चटनी ज़रूर बनाएँ, सभी को काफ़ी पसंद आएँगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो चलिए चटनी बनाना हम शुरू करते हैं। हमें ग्राइंडर जार ले लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है धुले हुए धनिया पत्ता को। मैं एक कटोरी धनिया पत्ता डाल रही हूँ। आप कोई भी कप या कटोरी से ले सकते हैं धनिया पत्ता को। इसी कटोरी से हमें वन फोर कटोरी डाल देना है भुना चना को। छिलका हटाकर डालिएगा। भुना चना मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। आधा इंच हमें डाल देना है अदरक को। इसमें हमें डाल देना है चार हरी मिर्च। आपको कम या ज़्यादा तीखा कर सकते हैं। ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा डालें, कम पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं। चार पाँच लहसुन के कलियों को डाल देना है। अगर आप लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो लहसुन को आप स्किप कर सकते हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है आधा नींबू का रस। इतने में एकदम खट्टी हो जाती है चटनी। आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आपके पास नींबू ना हो तो। इसमें डाल देना है वन फोर्थ चम्मच नमक को। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अभी हमें इसमें डाल देना है दो तीन चम्मच जितना पानी। आवश्यकता अनुसार आप पिसते टाइम भी पानी को डाल सकते हैं। इसे हमें बारीक पीस लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं एकदम बारीक पीसे हैं। न चटनी बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, न बहुत ज़्यादा पतली है। अभी हमें इसे एक बाउल में निकाल लेना है। इसे आप ब्रेड पे लगा सकते हैं, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं या कोई भी तीखी चटपटी स्पाइसी स्नैक्स के साथ सर्व कर सकते हैं। दाल चावल के साथ खा सकते हैं। सभी को खूब पसंद आएँगे। हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये धनिया पत्ता और भुना चना की चटनी आपको कैसा लगा, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.